Hello friends, welcome to my YouTube channel universe classes. स्वागत है आपका universeclasses में। और इस वीडियो हम बात करने वाले हैं TGT, PGT, even LT grade और kvs के लिए भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेशन की, जो कि रोज़ होती है। चलिए लेते हैं, आज काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं और इसमें बताइएगा कितना आपका सही कर पा रहे हैं। लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पृथ्वी पर उपोष्ण वायु दाब की पेटी को भी कहा जाता है डोलड्रम, अस्वच्छांश, व्यापारिक पवन या फिर पछुआ हवाएं। तो इसको कहते हैं अस्वच्छांश। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है, थर्मोस्फीयर, थर्मोक्लाइन, हेलोस्फीयर या फिर हेलोक्लाइन। तो इसको बोलते हैं थर्मोक्लाइन। बी ऑप्शन क्या है, सही है। और महासागरीय जल की ऊपरी एवं निचली परतों का जो अलगाव होता है एक ऐसी संक्रमण परत से होता है जिसमें गहराई के साथ तापमान में तेजी से परिवर्तन होता है। इस परत को थर्मोक्लाइन परत कहते हैं, जिसका विस्तार 300 से 1000 मीटर की गहराई तक होता है। कितना? 300 से 1000 मीटर की गहराई तक होता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, थर्मोक्लाइन। अगला क्वेश्चन लेते हैं। कोयले और तेल का उत्पादन करने वाली कार्बन युक्त चट्टानें डैश नामक चट्टानों की श्रेणी में आती हैं। किस तरह की चट्टानें? रूपांतरित, अवसादी, अजैविक या फिर आग्नेय। तो ये चट्टानें होती हैं अवसादी। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। रुको और जाओ निश्चयवाद की अवधारणा, रुको और जाओ निश्चयवाद की अवधारणा किसने दी? Frederick Ratzel, Richthofen, Griffith Taylor, एर, एलर चर्चिल सैम्पुल ने। तो यह किसने दिया है? यह दिया है ग्रिफिथ टेलर ने। Option number C, सी ऑप्शन नंबर सी क्या है?
ते नहीं बोलो, धीरे धीरे बोलो।
सही है। और यह ग्रिफिथ टेलर ने दिया था नव निश्चयवाद की संकल्पना, जिसको रुको और जाओ निश्चयवाद कहा जाता है।
पापा बात सुनो, बात सुनो, देखो ते नहीं बोलो, धीरे बोलो।
अच्छा हटो जाओ, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। थीमेटिक मानचित्र विशेष विशिष्ट प्रयोजन मानचित्र है, भौगोलिक संबंधों को बताता है, अध्ययन की एक विषय वस्तु अथवा बहुविषय वस्तुओं को दर्शाता है, या फिर डी है क्षेत्र की सतही विशेषताओं को चित्रित करता है। कौन सा इसमें करेक्ट हो जाएगा? एक दो और एक तीन और चार, एक दो और तीन, दो तीन और चार, या फिर एक दो और तीन। तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा? इसमें करेक्ट हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर बी एक दो और तीन सही है। अगले प्रश्न पर आते हैं। सूची एक को सूची दो से मेल करना है, बताना है कौन सा करेक्ट हो जाएगा। आइए देख लेते हैं। एनिमोमीटर ये क्या है? यह जो है हवा की गति मापने के लिए है एनिमोमीटर। सैमसेंट क्या है? तो सैमसेंट जो है आकाशीय पिंड की स्थिति का समुद्री जहाजों से निर्धारण हेतु है, तो चौथा हो जाएगा। क्लाइनोमीटर क्या है? तो क्लाइनोमीटर ढाल का कोण मापने के लिए है। और रडार क्या है? गतिमान एवं स्थिर वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए, डी का दो हो जाएगा। इस तरह से ए का तीन, बी का चार, सी का एक और डी का दो, ऑप्शन नंबर डी में करेक्ट हो जाएगा।
अगले प्रश्न आते हैं, निम्नलिखित में से किस एक भूगोलवेत्ता ने इन्फ्लुएंसेस ऑफ ज्योग्राफी एनवायरनमेंट किताब लिखी थी? हम्बोल्ट, रेटजेल, रीटर या फिर सेम्पुल ने। तो किसने लिखी है? यह लिखी है सेम्पुल ने। ऑप्शन नंबर डी सही है। जिस प्रकार की वनस्पति का दक्षिणी गोलार्ध में लगभग अभाव पाया जाता है वह है भूमध्यरेखीय वन, भूमध्यसागरीय वनस्पति, बोरियन वन या फिर शीतोष्ण वन। तो क्या है? यह है boreal one. Option number C सही हो जाएगा। कास्मोग्राफी शब्द की रचना की गई थी मैकिंडर द्वारा, हम्बोल्ट द्वारा, इमैनुअल कांट द्वारा या फिर टालमी द्वारा। तो कास्मोग्राफी शब्द की जो रचना की गई है यह की गई है हम्बोल्ट के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। यदि पूछ ले कि हम्बोल्ट कहाँ के भूगोलवेत्ता हैं तो यह जर्मन भूगोलवेत्ता हैं। और इस इन्हीं ने कास्मोग्राफी या फिर सृष्टि वर्णन शब्द का प्रयोग किया और उसे खगोल वर्णन तथा भूगोल में विभक्त किया है। और कास्मास हम्बोल्ट का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। क्या है? कास्मास। इनकी पुस्तक क्या है? कॉस्मास। ये भी आपको याद रखना है। आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन फिर से कूट से रिलेटेड है। आइसोहेलाइन क्या होता है, आइसोवाल क्या होता है, आइसोहाइट क्या होता है, आइसोबार क्या होता है, इसमें देखते हैं। तो आइसोहेलाइन क्या होता है, इसको कहते हैं समगति यानी कि सम। और आइसोवाल क्या होता है, यह समगति को प्रदर्शित करने वाली रेखाएं होती हैं। आइसोवाल क्या है? समगति, सॉरी आइसोवाल जो है ये आइसोहेलाइन जो होगा ये लवणता है, और आइसोहेलाइन समगति। आइसोहाइट क्या है, तो आइसोहाइट जो है समवर्षा है, और आइसोबार क्या है, ये दबाव है। ए का दो, बी का तीन, सी का एक, ए का दो, बी का तीन, सी का एक और डी का चार। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, सी में, तो सी करेक्ट हो जाएगा। बेंगुला धारा किस महासागर में प्रवाहित होती है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अंध महासागर या फिर आर्कटिक महासागर। तो यह प्रवाहित होती है कहाँ पे? अंध महासागर में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑक्सीजन के पुनर्चक्रण अवधि के लिए सही है? सौ वर्ष, दो हज़ार वर्ष, एक हज़ार वर्ष या फिर पाँच सौ वर्ष। तो यह ऑक्सीजन के पुनर्चक्रण के लिए जो सही है वो हो जाएगा दो हज़ार वर्ष, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भू आकृति के सॉरी भू अभिनति के चारों ओर स्थित दृढ़ द्रव्यमान को कोबर ने निम्नलिखित नाम दिया था: क्राइटोजन, पर्वतजन, प्रारंभ प्रारमारंभ या फिर एंड्रम्फ। तो यह क्या है? यह क्राइटोजन है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। सर्दी के मौसम के दौरान भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में निम्नलिखित में से किस कारण से वर्षा होती है? तड़ित झांझा, लौटता हुआ मानसून, पश्चिमी विक्षोभ या फिर उष्णकटिबंधीय चक्रवात। तो कैसे वर्षा होती है? यह पश्चिमी विक्षोभ से होती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
वर्तमान विगत की कुंजी है, यह कथन किसका है? Walther Penck, W M Davis, Huntington या फिर जेम्स हटन का। तो यह कथन किसका है? यह कथन है जेम्स हटन का। जेट स्ट्रीम नामक पवन पट्टी पाई जाती है निम्न क्षोभ मंडल में, मध्य क्षोभ मंडल में, ऊपरी क्षोभ मंडल में या फिर संपूर्ण क्षोभ मंडल में। तो यह पाई जाती है ऊपरी क्षोभ मंडल में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश निम्नलिखित देशों में से किसमें स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम या फिर कनाडा। यह स्थित है कहाँ पे? संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन ज्वालामुखी का एक प्रकार नहीं है? हवाई तुल्य, स्ट्राम्बोली तुल्य, चिलियन तुल्य या फिर विसुवियस तुल्य। तो आप इसको देख के पता कर, देख के समझ पाएंगे कि जो चिलियन तुल्य है यह जो है ज्वालामुखी नहीं है, सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। बाकी हवाई तुल्य है, स्ट्राम्बोली है और विसुवियस है। अब बात करेंगे स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी कहाँ पर है और इसको क्या कहते हैं, इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। और आज हम शाम को सात बजे डिस्कस करने वाले हैं टीजीटी और पीजीटी के लिए इतिहास के काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों की, तो उसको भी आप जरूर देखें और वॉच करें और अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अगला क्वेश्चन लेते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका का सियरा नेवादा पर्वत किसका उदाहरण है? ब्लैक पर्वत का, भ्रंशन पर्वत का, अवशिष्ट पर्वत का या फिर बलित या फिर मोड़दार पर्वत का। तो यह पर्वत किस प्रकार का उदाहरण है? यह ब्लैक पर्वत का एग्जाम्पल है। तो ए वाला ऑप्शन जो आएगा सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं। अम्लीय मैग्मा में सिलिका का प्रतिशत कितना होता है? कम, मध्यम, उच्च या फिर नगण्य। तो इसमें कैसा होता है? इसमें होता है मध्यम। तो बी वाला ऑप्शन क्या है? सही है। निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की प्रमुख महाद्वीपीय प्लेट नहीं है? नहीं है पूछा गया है। उत्तरी अमेरिकी प्लेट, दक्षिणी अमेरिकी प्लेट, अंटार्कटिका और आसपास की समुद्री प्लेटें या फिर डी है अरेबियन प्लेट। तो कौन सी नहीं है? डी जो है अरेबियन प्लेटें, यह महाद्वीपीय प्लेट नहीं है। तो option number D will be right. अगले प्रश्न में आते हैं। भामर उदाहरण है पेन पैन प्लेन का, गिरिपाद मैदान का, मृत्तिका मैदान का या फिर डेल्टाई मैदान का। तो भामर किसका उदाहरण है? भामर उदाहरण है गिरिपाद मैदान का। तो बी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। अगला प्रश्न लेते हैं। आधार तल संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? वाल्थर पेंक ने, डब्ल्यू एम डेविस ने, जे डब्ल्यू पावेल ने या फिर जेम्स हटन ने। तो आधार तल जो संकल्पना है इसका जो प्रतिपादन किया था यह किया था जे डब्ल्यू पावेल ने। तो सी ऑप्शन क्या है हमारा सही हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन आज के सीरीज का, मैदानी क्षेत्रों से पहाड़ों तक जाने के दौरान तापमान दर में कितनी कमी आएगी? बी दो सौ मीटर से एक डिग्री सेल्सियस, दो सौ पाँच मीटर के लिए एक डिग्री सेल्सियस, एक सौ पैंसठ मीटर के लिए एक डिग्री सेल्सियस या फिर एक सौ पचासी मीटर के लिए एक डिग्री सेल्सियस। तो आपको पता होगा, आप इसको अच्छी तरह से जानते होंगे। तो एक सौ पैंसठ मीटर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस की तापमान में कमी आती है। तो इस तरह से सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आएगा। सेशन यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।